हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगों को bind skin के दो कमांड दिए हुए हैं, एक bind skin और एक interactive bind skin. सो इस वीडियो में मैं आप लोगों को interactive bind skin के बारे में बताऊंगा कि इसको किस तरीके से यूज़ करते हैं और ये कितनी हेल्पफुल होती है हमारी स्किनिंग के लिए। तो इसके ऑप्शन बॉक्स में जाएंगे तो ये देखिए इस तरीके से कुछ हमारे पैरामीटर्स दिए हुए हैं जो मैं बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे ही छोड़ देता हूँ। बस इसका जो max influence है इसको थोड़ा कम कर लेता हूँ, मैं थ्री रख लेता हूँ। बस इसका जो इन्फ्लुएंस है वो थ्री रखूँगा, फोर होता है बाय डिफ़ॉल्ट। जो वॉल्यूम टाइप है, वॉल्यूम टाइप को मैं कैप्सूल रखूँगा, ये अभी बताऊँगा कि ये क्या होता है। सो मैं इसको बाइंड कर देता हूँ। ये देखिए अब ये मेरा बाइंड हो गया। अब ये देखिए यहाँ पे आपको दिखाया था कैप्सूल टाइप और वहाँ पे कई दो ऑप्शंस थे, तो ये यहाँ पे शो कर रहा है कि किस तरीके का जो हमारा इन्फ्लुएंस है इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर इसको मेरे को चेंज करना है, देखिए मैं जिस जॉइंट्स को सेलेक्ट करूँगा वहाँ पे दिखाएगा कि इसका इन्फ्लुएंस कहाँ तक है। जो शोल्डर एरिया है उसको सेलेक्ट किया और ये दिखा रहा है कि हमारा जॉइंट्स जो है यहाँ तक डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। तो हम इन सभी को मैनेज कर सकते हैं। ये येलो कंट्रोलर मैं सेलेक्ट करूँगा, इस तरीके से मूव करूँगा तो मेरा जो इन्फ्लुएंस है शोल्डर का वो मूव हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है। ये देखिए अब मैं रोटेट करता हूँ शोल्डर को, ये देखिए तो शोल्डर कहाँ से रोटेट होगा, ये देखिए यहाँ से रोटेट हो रहा है, देखिए डिस्टॉर्ट हो रहा है। मैं अंडू कर लेता हूँ इसको। सो देखिए मैंने अंडू कर दिया। तो इन सभी को हमें कैसे हैंडल करना है, कई कलर के दिए हुए हैं, ग्रीन रेड, कैसे करना है। यहाँ पे कर्सर ले जाएंगे, देखिए मैंने येलो एरिया पे रखा और कर्सर ले गए। इस कर्सर को इस तरीके से क्लिक करेंगे, देखिए ये इस तरीके से मूव हो रहा है। लेफ्ट माउस बटन है उसको हम लोग प्रेस किए रहेंगे और देखिए ये इन्फ्लुएंस हम लोग इस तरीके से जो मेरा रेड एरिया है, देखिए जहाँ पे ये चेंज होगा, जिस एरिया में चेंज होने के इसके कमांड्स हैं वहाँ पे ये येलो कलर का शो करेगा आपको कि यहाँ पे ये चेंज हो जाएगा। इसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके और लेफ्ट माउस को क्लिक करके अप एंड डाउन करूँगा तो ये मेरा इन्फ्लुएंस जो है ये कम हो गया। तो किस तरीके से करेंगे, जो हमारा लेफ्ट माउस बटन है जब येलो हो जाएगा देखिए इस तरीके से, और सेलेक्ट करेंगे और प्रेस करके जब इसके हैंडल को ड्रैग करेंगे तो इस तरीके से ये हैंडल होगा। उसी तरीके से मैं दूसरे जॉइंट्स को करता हूँ, देखिए इस तरीके से है, और यहाँ पे जाऊँगा तो ये देखिए शो कर रहा है येलो कलर। फिर इसको मैं प्रेस करूँगा लेफ्ट माउस बटन और ड्रैग करूँगा तो ये देखिए स्किन मेरा जो है, जो वेट है वो स्लाइड हो रहा है। उसी तरीके से हम किसी भी एरिया में हमें वेट को एडजस्ट करना है तो हम लोग कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे दे रहा है तो यहाँ पे येलो सेलेक्ट करेंगे, ये देखिए दोनों साइड का दिखा रहा है मिरर, हमारा जॉइंट्स है सेम ही जॉइंट्स है तो दोनों तरफ दिखा रहा है। देखिए इस तरीके से हम किसी भी जो इन्वेलप है इसका उस पर रख के हम लोग इस तरीके से इसको स्किन को एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए स्किन हमारी बाहर जा रही है तो हम लोग थोड़ा बहुत इसको और एडजस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से यूज़ करने के लिए होता है। तो ये भी एक बहुत ही पावरफुल टूल होता है कि स्किनिंग करने के लिए किस तरीके से हम लोग इसको स्किन कर सकते हैं इसके थ्रू इस तरीके से। अब इसको हम लोग जाएंगे पेंट स्किन वेट में। देखिए इस तरीके से हमें इसकी वैल्यू भी मिल जाती है। अब ये देखिए जहाँ पे हमारे इन्फ्लुएंस जहाँ पे था, ये देखिए इस तरीके से इन्फ्लुएंस भी आ रहा है इसका। अब देखिए फिर दोबारा हमें वही हैंडल और वो सभी ऑप्शंस चाहिए तो कहाँ से मिलेगा, यहाँ पे देखिए interactive bind skin tool है, इस पर क्लिक करेंगे तो वो सभी पैरामीटर्स फिर से दोबारा आ जाएंगे। देखिए यहाँ से, ठीक है ना, किसी भी जॉइंट्स को सेलेक्ट करेंगे। अभी देखिए मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, यहाँ तक इसका इन्फ्लुएंस दिखा रहा है, जो हमारा रिस्ट का है यहाँ तक इन्फ्लुएंस दिखा रहा है। तो इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे रखता हूँ, ठीक है, यहाँ पे, ठीक। अब इसके बाद मैं पेंट स्किन वेट है उस पर देखूँगा तो ये देखिए इसका इन्फ्लुएंस यहाँ तक आया। मैं अंडू करता हूँ, फिर से एक बार और दिखाता हूँ कि पहले कहाँ था इसका इन्फ्लुएंस और अब कहाँ पे है। ये देखिए पहले जो था हमारा यहाँ तक आ रहा था, डिफ़ॉल्ट जो हमारा यहाँ तक आ रहा था। अब इसको जब मैंने यहाँ पे ड्रैग करके किया तो ये देखिए कितना पावरफुल टूल है दोस्तों, स्किन को बहुत जल्दी ब्लॉक कर सकते हैं। देखिए तो इस तरीके से हम कहीं पे भी स्किन को ब्लॉक कर सकते हैं। सो दोस्तों थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।